हेलो एवरीवन, मैं देवेश आप सभी का इस वीडियो में स्वागत करता हूं। हम लोग कुछ venn diagram वाले क्वेश्चन करेंगे। ये venn diagram दो टाइप के होते हैं, एक दूसरा टाइप बाद में देखेंगे, पहले अभी देखेंगे Logical Venn diagram. इसमें कुछ नहीं करना है, एकदम लॉजिक लगाना है, छोटा छोटा जो कॉमन लॉजिक है, जो पढ़ा लिखा व्यक्ति नहीं है वो भी लगा सकता है। तो कहा जाए तो ये फ्री का मार्क्स है, इसको बिल्कुल नहीं छोड़ना है, इसीलिए मैं तीन वीडियोस इसमें लेकर आ रहा हूं। पूरा टॉपिक तो एक वीडियो में सिमट जाता, लेकिन ठीक है कुछ क्वेश्चन प्रैक्टिस कर लेते हैं, इसलिए मैं कुछ क्वेश्चन रखा हुआ हूं। उदाहरण के लिए देखिए कि किसी देश में क्या रहते हैं, किसी देश में राज्य होते हैं, जिला होते हैं, तहसील होते हैं, ऐसा होता है, ठीक है। तो उसको venn diagram से यदि डिनोट करना है, निरूपित करना है, तो हम लोग कैसे करेंगे? तो देखिए, मान लो इसको हम लोग मान के चलते हैं ये राज्य है, या इसको हम लोग देश मान के चलते हैं। चलिए इसको देश मान के चलते हैं, तो राज्य जो है इसके अंदर आएगा, राज्य जो है इसके अंदर आएगा, और उसके अंदर क्या आएंगे, डिस्ट्रिक्ट आएंगे, जिला आएंगे, ये ऐसा आएगा, ठीक है। ऐसा इसको हम लोग दिखा सकते हैं, ठीक है। अब एक दूसरा उदाहरण लेकर चलते हैं हम लोग, भारत। चलिए इसको हम लोग दिखाते हैं भारत से। ये हो गया भारत, मान लो ये जो सर्कल है भारत को दिखाता है, भारत एक देश है, इसके अंदर जो है आएगा यहाँ पे, चलिए ले लेते हैं उत्तर प्रदेश, ये उत्तर प्रदेश यूपी इसके अंदर आएगा। लेकिन मान लो मैं नेपाल बोलूंगा, जैसे ही मैं नेपाल बोल रहा हूं, नेपाल तो ना भारत के अंदर आएगा ना यूपी के अंदर आएगा। ये थोड़ा मोटा हो जा रहा है क्या, पेंसिल को थोड़ा सा पतला कर लेते हैं। चलिए, भारत के अंदर यूपी आ रहा है, लेकिन मैं मान लो नेपाल बोलूंगा तो इसके अंदर तो नहीं डाल सकता उसको, क्योंकि नेपाल भारत के अंदर नहीं है, ऐसा वो बाहर आएगा नेपाल। और ये सारे के सारे, मान लो मैं दुनिया बोलता हूं, वर्ल्ड बोलता हूं, है ना, तो ये सारे के सारे उसके अंदर आएंगे, ये बाहर आएगा थोड़ा से, ये ऐसा, ये सारे के सारे उसके अंदर आएंगे, वर्ल्ड के अंदर आएंगे। ऐसा ही है, लॉजिक थोड़ा सा लगाना है और क्वेश्चन बनेगा। क्वेश्चन करने से समझ में आएगा आपको। और ये फ्री का है, एक क्वेश्चन भी यदि आता है तो एक एक क्वेश्चन बहुत महत्वपूर्ण रखता है सिलेक्शन के लिए। चलिए क्वेश्चन देखते हैं। ये देखिए क्वेश्चन क्या दिया है, ताजमहल आगरा उत्तर प्रदेश, ताजमहल है आगरा उत्तर प्रदेश है। ये तीन वर्ड्स दिए हैं, तीन चीज दिया हुआ है, वो इसमें से कौन सा डायग्राम है जो उसको परफेक्ट फिट होगा, ऐसा आपको बताना है। तो देखिए ताजमहल कहाँ है, आगरा में है। आगरा कहाँ है, उत्तर प्रदेश में है। तो देखिए ये मान लो इसको हम लोग ताजमहल मान के चलते हैं, तो ये हो जाएगा आगरा, ये हो जाएगा यूपी। ताजमहल कहाँ है, आगरा में है। आगरा कहाँ है, उत्तर प्रदेश में है। और कोई डायग्राम लेके चलते हैं तो इसमें ऐसा कुछ भी नहीं है जो इसमें सिद्ध हो रहा हो, या ये तो तीनों अलग अलग है, ठीक है। ऐसा बहुत सारा एग्जाम्पल लेके चलेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा। इस हिसाब से इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, ए, ये जो डायग्राम दिख रहा है वो आएगा, ठीक है। चलिए अब ये क्वेश्चन करके देखते हैं। आयत है, त्रिभुज है, चतुर्भुज है।
रेक्टेंगल है, ट्रायंगल है एंड क्वाड्रिलेटरल है। रेक्टेंगल, ट्रायंगल एंड क्वाड्रिलेटरल। तो देखिए इसमें से कौन सा जो है परफेक्ट आएगा फिगर। तो जो ट्रायंगल है वो तो ट्रायंगल ही है, उसका रेक्टेंगल से कोई रिलेशन नहीं है। लेकिन ये जो रेक्टेंगल है और ये क्वाड्रिलेटरल है, ये एक दूसरे से रिलेटेड है। कैसे? जो सारे के सारे क्वाड्रिलेटरल हैं, सारे के सारे रेक्टेंगल हैं, वो क्वाड्रिलेटरल होंगे। जो सब आयत हैं वो तो चतुर्भुज ही है ही ना। अब देखो देखो भाई, ये जैसे मैं आयत बना लिया, रेक्टेंगल ये बनाया, ये तो रेक्टेंगल है ही, ठीक है। थोड़ा सा तिरछा हो गया क्या, सीधा कर लेते हैं इसको, नहीं तो कई लोग इसी में कमेंट करने लग जाएंगे। नेगेटिव कमेंट करने वाले क्या है, कहीं भी कमेंट्स करना शुरू कर देते हैं। तो ये आयत हो गया, रेक्टेंगल हो गया, ये क्वाड्रिलेटरल भी तो है, ठीक है। तो उस हिसाब से चलिए देखते हैं। ये मान लो मैं इसको आयत ले लेता हूं, ये रेक्टेंगल हो गया है ना, और ये हो जाएगा क्वाड्रिलेटरल, और ये हो जाएगा ट्रायंगल, ये पूरा का पूरा अलग हो जाएगा, ट्रायंगल पूरा का पूरा अलग हो जाएगा, ठीक है। और ये ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा। देखो कितना छोटा सा चीज है, लेकिन एग्जाम में कभी-कभी वो भी नहीं बनता है। अभी हम लोग इस सीरीज में ऐसे ही कुछ क्वेश्चन करके देखेंगे, 20-30 क्वेश्चन करेंगे, पूरा क्लियर हो जाएगा। चलिए और देखते हैं। यहाँ पे देखिए, न्यायाधीश, चोर और अपराधी। आप अपना आंसर अपने कॉपी में बनाएंगे, क्या वो मैच हो रहा है देखेंगे, जो मैं बता रहा हूं उससे मैच हो रहा है कि नहीं हो रहा है। यदि आप मुझसे असंतुष्ट हैं, लगता है कि नहीं सर ऐसा होना चाहिए, तो कमेंट में बिल्कुल बता सकते हैं, लेकिन रीजन होना चाहिए। न्यायाधीश है, चोर अपराधी है, चलो ठीक है, चोर अपराधी तो कुछ एक जैसा दिखाई दे रहे हैं, thief and criminal are looking some similar, ठीक है, थोड़ा सा एक जैसे दिखाई दे रहे हैं, थीफ एंड क्रिमिनल, चोर और अपराधी, लेकिन न्यायाधीश अलग है। तो चलिए देखिए ये अलग हो गया, चलो किसी में अलग अलग वाला और कुछ नहीं दिखाई दे रहा है, यही बस एक ठो दिखाई दे रहा है, ठीक है। लेकिन ये चलो हम लोग इसको जज लेके चलते हैं, है ना, और अंदर वाले सर्कल को थीफ लेकर चलते हैं और बाहर वाले को क्रिमिनल। जो क्रिमिनल है, जो अपराधी है, हो सकता है चोर हो, हो सकता है खूनी हो, हो सकता है रेपिस्ट हो, या कुछ भी हो सकता है वो, ठीक है। लेकिन एक वर्ड में कहा जाए तो सारे के सारे क्रिमिनल हैं, सारे के सारे अपराधी हैं। तो क्रिमिनल के अंदर हम लोग थीफ को रख सकते हैं, अपराधी को रख सकते हैं, और जज को अलग कर लेते हैं, वो न्यायाधीश हो गया। ऑप्शन बी इसके अकॉर्डिंग क्या है, सही दिखाई दे रहा है। तो ऐसे प्रश्न हैं जो हमारे Logical Venn Diagram में आते हैं, और ऐसे प्रश्न आते हैं, कभी-कभी आते हैं, और आप क्वेश्चन पेपर पुराने उठा के देखेंगे तो बिल्कुल reasoning की किताब में तो ये है, सेक्शन ही है अलग से। आ, इसको देख लेते हैं, इसमें क्या दिया हुआ है। मानव है, महिला है, पुरुष है। मानव ह्यूमन बींग्स, यहाँ पे ह्यूमन लिखा हो गया, ह्यूमन है, महिला है, पुरुष है। बना के देखिए क्या आ रहा है आपसे आंसर, कौन सा आता है, ये आता है कि ये आता है कि ये आता है कि ये आता है, ठीक है। तो देखिए ह्यूमन बींग्स महिला भी हैं और पुरुष भी हैं, ये इसको मान लो हम ह्यूमन लेके चलते हैं, ह्यूमन बींग्स लेके चलते हैं, मानव लेकर चलते हैं, तो महिला भी है और पुरुष भी है, तो इसके अंदर ऐसा आएगा और ये ऐसा आएगा। महिला और पुरुष एक नहीं हो सकते, अलग अलग रखे हैं उसको, है ना। मेल एंड फीमेल ऐसा रख लेंगे या मेन एंड वुमेन ऐसा आप रख सकते हो, जैसा भी हो, ठीक। और ह्यूमन बींग्स, उस हिसाब से ये ऑप्शन डी दिखाई दे रहा है हमारा आंसर। आपको लगता है कि इनमें से आंसर है तो मुझे कमेंट में बता सकते हैं, ठीक है। तो इस प्रकार से ये बनेगा, आप बना के देखेंगे। अभी और भी क्वेश्चन है, धीरे धीरे कर रहे हैं, छोटे छोटे वीडियोस बनेंगे, टाइम पास करते हुए देखेंगे तो भी समझ में आ जाएगा कि इसको ऐसे करना है करके। ये कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। ये देखिए यहाँ पे क्या क्वेश्चन दिया हुआ है, नाक, हाथ और शरीर, है ना। शरीर के जगह अंग, शरीर के अंग भी लिख सकता है वो, कोई दिक्कत नहीं है, बदल सकता है वो। नाक और हाथ दोनों शरीर के अंग हैं, नाक और हाथ दोनों शरीर के अंग हैं, तो साफ साफ दिखाई दे रहा है ऑप्शन सी होगा, ऑप्शन सी होगा। शरीर ये हो गया, ये हो गया बॉडी, ये हो गया नोज, ये हो गया हैंड, या उल्टा ले सकते हो, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। दोनों क्रॉस नहीं कर रहे हैं, कभी कभी ऐसा होगा कि दोनों क्रॉस करेंगे, ऐसा भी दे सकता है वो, ये ऐसा, ये ऐसा, ये ऐसा, ऐसा भी दे सकता है कभी कभी, लेकिन उसका भी कुछ अलग रहेगा, वो आपको समझ में आ जाएगा। है मेरे पास वैसे क्वेश्चंस। नेक्स्ट चलते हैं, औरत, वकील और डॉक्टर। औरत, वकील और doctor, women, lawyer and doctor, ठीक है। तो इसमें थोड़ा सा मैं कंफ्यूज हो जा रहा था इसको लेते समय, लेकिन फिर भी है मैं एक कंक्लूजन पे पहुंचा, आपको समझ में आएगा नहीं देखते। देखिए ऐसा ले सकते हैं हम लोग, ये वीमेन है, ठीक है, इसमें से कुछ लोग क्या है, डॉक्टर हैं, और कुछ लोग वकील हैं, डॉक्टर हैं और एडवोकेट या लॉयर, ठीक, जैसा बोल सकते हैं। लेकिन वीमेन बीच में आएगा। यदि मान लो वीमेन को इस तरफ कर देंगे तो वैसा नहीं हो पाएगा, तो उस हिसाब से आंसर ये है डी। इसमें कौन किसको लिया उससे इंपॉर्टेंट नहीं है, बस ये बताना है आंसर क्या है, डी हो जाएगा। अभी इसी में एक और क्वेश्चन है इस टाइप का, वो नेक्स्ट स्लाइड में है, देखते हैं। उम्मीद है आपको ये समझ में आ रहा होगा। बहुत छोटा सा चीज है इसलिए मैं ज्यादा समझाने में समय बर्बाद नहीं कर रहा हूं, बहुत आसानी से समझ में आ जाता है। चलिए ये देखिए, यहां पे पिछले क्वेश्चन की तरह एक क्वेश्चन है, इसको पहले देखते हैं हम लोग। डॉक्टर, पुरुष और वकील वैसे ही है, ये पुरुष हो जाएगा, इसमें कुछ लोग क्या है, डॉक्टर हैं, कुछ लोग वकील हैं, या इधर उधर ले सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। जैसा पिछला क्वेश्चन था वैसे ही है। इसका मतलब आंसर क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा। ठीक है, चलिए यहां पे क्या क्वेश्चन है, टेबल, फर्नीचर और कुर्सी। टेबल है, फर्नीचर है और कुर्सी है। तो देखिए टेबल और कुर्सी, table and chair both are furniture. ठीक है, दोनों क्या है, फर्नीचर तो है। तो देखो कौन सा आएगा, आ, नहीं ये तो नहीं, इसको देखते हैं। चलिए ये हो सकता है आंसर। ये फर्नीचर हो गया, उसके अंदर टेबल भी आता है और चेयर भी आता है, टेबल और चेयर, तो ऑप्शन सी हमारा आंसर हो जाएगा। ठीक है, उम्मीद है आपको यह समझ में आ रहा होगा। इसमें थोड़ा दूसरा टाइप भी है, दूसरे तरीके से भी पूछता है, मैं रखा हुआ हूं सारे के सारे वीडियोस में आपको मिलेंगे। चलिए ये इस वीडियो का लास्ट स्लाइड है, ये देखते हैं। ये देखो, जैसा मैं एग्जांपल दिया था स्टार्टिंग में ही, देश भारत और नेपाल है ना, नेपाल की जगह कुछ भी करे वो आप कर सकते हैं। ये कंट्री हो गया, ठीक है, और ये इंडिया हो गया और ये नेपाल हो गया, तो ये क्या हो जाएगा, गलत। ये क्या हो जाएगा, गलत, क्योंकि दोनों कंट्रीज हैं, नेपाल और इंडिया दोनों तो कंट्री है ना, तो ये तो गलत हो गया उसके हिसाब से। तो कौन सा सही है? अब मान लो इसको कंट्री लेकर चलते हैं, इसको कंट्री लेकर चलते हैं, ये इंडिया हो गया और ये नेपाल हो गया, ठीक है, अब ये आंसर सही हो जाएगा। ठीक है, और उस समय हम लोग क्या लेकर चलते थे, इंडिया लेकर चले थे, ये इंडिया था, उसके अंदर मान लो कोई स्टेट है, है ना, और अदर अदर कंट्री नेम, तो वो बाहर आएगा। ठीक है, इस हिसाब से इसको लेना है। क्यों गलत है क्यों सही है, आपको ये संतुष्ट होना चाहिए कि हाँ इस हिसाब से ऐसा हो, ऐसा नहीं होना चाहिए कि नहीं इसका आंसर ऐसा भी तो हो सकता है करके, ठीक है, ऐसा नहीं होना चाहिए। चलिए ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, देखेंगे ये कैसे इंपॉर्टेंट है समझेंगे। सूर्य, चंद्रमा और तारा, कई लोग इसको क्या समझेंगे, ये सन है, ये मून है और ये स्टार है, तीनों अलग अलग चीज है, स्टार तीनों अलग अलग चीज है, ऐसा समझेंगे, सूर्य, चंद्रमा, तारा। लेकिन इसके लिए हमको एक छोटी सी जानकारी होनी पड़, जान, जाननी पड़ेगी, या एक छोटा सा जानकारी होना चाहिए अपने को कि जो सूर्य है वह एक तारा ही है। इसको ज्योग्राफी में तो पढ़ाते ही हैं, सब पढ़े हुए हैं। सूर्य जो है एक तारा ही है, ठीक है, तो उस हिसाब से ये तारा हो गया।
और उसके अंदर यह सूर्य हो गया, ठीक है। सूर्य के अंदर तारा नहीं आएगा, तारे के अंदर सूर्य आएगा, ठीक है। और चंद्रमा तो उपग्रह है ये पृथ्वी का, वो अलग कर लेते हैं। तो देखिए इस हिसाब से कौन सा आ रहा है, ये देखिए, ये है सन, ठीक है, ये स्टार और ये मून। हमारा आंसर है ऑप्शन डी, ये सही आंसर होगा। तो इस टाइप के कुछ लॉजिकल क्वेश्चन छांट छांट के आप किसी भी बुक से बनाकर देखिए, 10-15 फटाफट बन जाएंगे, उसमें कोई दिक्कत नहीं होगा। अभी इसमें और भी क्वेश्चंस मैं रखा हुआ हूँ, वो नेक्स्ट पार्ट में आपको मिलेगा, वो भी कुछ ऐसा ही है, लेकिन उसमें ऐसा नहीं दिया रहेगा, पूरा एक साथ हम लोग लेकर चलेंगे और बहुत सारे फिगर्स रहेंगे, उसमें से चूज करते जाएंगे, ठीक है। तो मैं देवेश आप लोग के लिए ऐसे ही लेसन्स लेके आता रहूंगा, आप मेरे साथ बने रहिए। जितना ज़्यादा आप वीडियो शेयर करेंगे उतना ज़्यादा मुझे सपोर्ट मिलेगा और उतना फ्रिक्वेंटली मैं वीडियोस आपके लिए लेकर आऊँगा।